ओम गनेशा ये नमहा आज हम दीवो थानी एकादशी का महत वजानेंगे और साथ ही साथ उसकी कथा सुनेंगे और ये एकादशी सबसे ही जादा महत पूर्ण एकादशी होती है क्योंकि ये कार्थिक मास में आने वाली एकादशी होती है और माना जाता है कि इस एकादशी का व्रत करने से और इसके व्रत का जो फल होता है वो अनंत गुना प्राप्त होता है तब राजा ने उसे आटा दाल चावल आदी दिये वह नित्त की तरह नदी पर पहुंचा और शनान कर भोजन पकाने लगा जब भोजन बन गया तो वह भगवान को बुलाने लगा आओ भोजन तयार है उसके बुलाने पर पितामबर धारण किये हुए भगवान चतर हुजरूरूप में आप पहुंचे और प्रेम से उसके साथ भोजन करने लगे भोजन आदी करके भगवान अंतर ध्यान हो गए और वह अपने काम पर चला गया पंदरा दिन बाद अगलिये का भगवान पूरा नहीं होता यह सुनकर राजा को बहुत आश्चर्रे हुआँ वह बोला कि मैं नहीं मान सकता कि भगवान तुम्हारे साथ भोजन खाते हैं मैं तो इतना वगरत रखता हूँ पूजा करता हूँ पर भगवान ने मुझे कभी दर्षन नहीं दिये राजा की वह बोला महराज यदी बिश्वास ना हो तो साथ चल कर देख लें। कर भोजन करने लगे। खापी कर वे अपने विमान में बिठा कर उसे अपने धाम को ले गए। यह देख कर राजा ने सोचा कि वरत उपवास से तब तक कोई फायदा नहीं हुआ। जब तक मन शुद्ध ना हो इससे राजा को ज्यान मिला। वह भी मन से वरत उपवास करने लगा और अंत में स्वर्ग को प्राप्त हुआ। देवो थानी प्रभुदिशी इकादिशी की दूसरी कथा जो कि तुलसी विवाह की भी पौरानिक कथा है। बोलो लक्ष्मी नारण भगवान की चै। ओम गणेशा ये नमहा आज हम तुलसी विवाह की कथा सुनेंगे। बोलो गणेश भगवान की चै। एक बार भगवान शिव ने अपनी तेज को समुद्र में फैंक दिया था। उससे एक महा तेजस्वी बालक का जनम हुआ। यह बालक आगी चलकर जलंदर के नाम से पराक्रमी दैत्यराजा बना। इसकी राजधानी का नाम जलंधर नगरी दैत्यराज कालनेमी की कन्या, वरिंदा का विवाद जलंदर से हुआ, जलंदर महाराक्षस था और अपनी सत्ता के मद में चूर होकर उसने माता लक्षमी को पाने की कामना से युद्ध किया परंतु समुद्र से ही उत्पन होने के कारण माता लक्षमी ने उसे अपने पर दिवाई के रूप में स्विकार किया। वहां से पराजित होकर वे देवी पार्वती को पाने की लालसा से कैलाश परवत पर चला गया। इसलिए जलंदर का नाश करने के लिए वरिंदा के पती वरत धरम को भंग करना बहुत ही आवश्यक था। इसी कारण भागवान विश्नु रिशी का बेश धारन कर वन में जा पहुंचे जहां वरिंदा अकेली भ्रहमन कर रही थी। भागवान के साथ दो मायावी राक्षस भी थे जिन्हें देखकर वरिंदा भाई भीत हो गई रिशी ने वरिंदा के सामने पल में दोनों को भस्म कर दिया उनकी शक्ती देखकर वरिंदा ने कैलाश परवत पर महादेव के साथ युद्ध कर रहे अपने पती जलंदर के बारे में पूछा। रिशी ने अपनी माय जाल से दो वानर प्रकट किये एक वानर के हाथ में जलंदर का सिर्धा और दूसरे के हाथ में उसका धड़। अपने पती की यह दशा देखकर व्रिंदा मुर्चित होकर गिर पड़ी होश में आने पर उन्होंने रिशी रूपी भागवान से विंती की की वह उनके पती को ज जिस से उसका सतित्व भंग हो गया ऐसा होते ही व्रिंदा का पती जलंधर युद में हार कया इस सारी लीला का जब व्रिंदा को पता चला तो उसने क्रोधित होकर भगवान विष्णु को ख्रदय हीन शिला खोनी का श्रापति दिया अपने भक्त के श्राप को भगवान विश्णु ने सुईकार किया और शाली ग्राम पत्थर बन गए श्रिष्टी के पालन करता कि पत्थर बन जाने से ब्रह्मान में आसंतुलन की स्थिती हो गई यह देखकर सभी देवी देवताओं ने व्रिंदा से प्रात्ना की कि वह भगवान विश्णु को श्राप से मुक्ती देदें व्रिंदा ने भगवान विष्णु को शाप मुक्त कर स्वयम आत्म दाह कर लिया जहां व्रिंदा की भस्म हुई वहां तुलसी का पौदा हुगा। लोक और परलोक में विपल यश प्राप्त हुगा उसी दैत्य जलंदर की यह भूमी जलंदर नाम से विख्यात हुई सती व्रिंदा का मंदिर मोहला कोट किशन चंद में स्थे थे कहते हैं कि इस्थान पर एक प्राचीन गुफा भी थी जो कि सीधे हरिद्वार तक जाती थी स चेमन से 40 दिन तक सती व्रिंदा देवी के मंदिर में पूजा करने से सभी मनोरत पूर्ण होते हैं जिस घर में तुलसी होती हैं वहां यम के दूद भी असमय नहीं जा सकते व्रत्यू के समय जिसके प्राण मंजरी रहित तुलसी और गंगा जल मुख में रखकर निकल जात हैं वह पापों से मुक्त होकर वैकुंठ धाम को प्राप्त होता है जो मनुष्य तुलसीवा आम लेक की छाया में अपने पित्रों का श्राद करते हैं उनके पित्र मुक्ति को प्राप्त करते हैं बोलो लक्ष्मी नारायन भागवान की जै